अस्सलाम वालेकुम। I am from Bluebells School System, class in charge of play group. Today our subject is Urdu. आज हम कारवान उर्दू का सबक पढ़ेंगे। कारवान उर्दू में सफ़ा नंबर 102, 102 ओपन कर लें। आज हम पढ़ेंगे हरूफ तहज्जी को। हरूफ तहज्जी के हरूफ पढ़ेंगे। मेरे साथ पढ़ें अलिफ़। अलिफ़ के बाद जब हम हरूफ तहज्जी लिखते हैं तो इसमें एक और हर्फ आता है अलिफ़ मद्दा। अलिफ़ मद्दा। अलिफ़ और अलिफ़ मद्दा क्या है? हरूफ का जोड़ा। इसको हम क्या कहते हैं? हरूफ का जोड़ा। इसके बाद बे का ख़ानदान शुरू हो जाता है। आप सबने ऐसे पढ़ना है इन हरूफ को। बे, बे के नीचे एक नुक्ता, पे, पे के नीचे तीन नुक्ते, ते, ते के ऊपर दो नुक्ते, टे, टे के ऊपर छोटी सी तोएँ हैं, से, से के ऊपर तीन नुक्ते। अब सबसे पहले जब आप, आप नोटबुक पे लिखती हो तो आपने पहले लिखना है अलिफ़ और अलिफ़ मद्दा का जोड़ा। उसके नीचे वाली लाइन में आएगा बे का ख़ानदान। बे के ख़ानदान में कितने हरूफ हैं? पाँच। एक, दो, तीन, चार, पाँच। बे के ख़ानदान के बाद जीम का ख़ानदान आता है और जीम के ख़ानदान में कितने हरूफ हैं? चार। एक, दो, तीन, चार। अब मेरे साथ पढ़ें जीम, जीम के अंदर एक नुक्ता, चे, चे के अंदर तीन नुक्ते, हे तो बिल्कुल खाली है, खे के ऊपर एक नुक्ता। प्ले ग्रुप क्लास, आपने ये जो है पहले से ही मैंने आपको इनकी पहचान करवा दी हुई है। अलिफ़ और अलिफ़ मद्दा का जोड़ा, बे का ख़ानदान, जीम का ख़ानदान। आज हम इसकी दोहराई कर रहे हैं और कुछ नए हरूफ पढ़ेंगे, ठीक है। ये था जीम का ख़ानदान। जीम के ख़ानदान के बाद अगला ख़ानदान है दाल का ख़ानदान। दाल के ख़ानदान में कितने हरूफ हैं? तीन। दाल, डाल, ज़ाल। कितने हरूफ हैं दाल के ख़ानदान में? तीन। आपने इसको कैसे पढ़ना है? दाल तो बिल्कुल खाली है, डाल के ऊपर छोटी सी तोएँ हैं, ज़ाल के ऊपर एक नुक्ता। अब दाल के ख़ानदान के बाद कौन सा ख़ानदान आता है? रे का ख़ानदान। रे के ख़ानदान में कितने हरूफ हैं? एक, दो, तीन, चार। आपने इसको कैसे पढ़ना है? रे तो बिल्कुल खाली है, अड़े के ऊपर छोटी सी तोएँ हैं, जे के ऊपर एक नुक्ता, से के ऊपर तीन नुक्ते, ठीक है। यहाँ तक जो था या आप रिवाइज़ कर चुके हैं। आज मैंने आपको इनकी दोहराई करवाई है। आज जो आपने नए हरूफ जो है, जो आज का सबक है वो है सीन, शीन, स्वाद, ज़्वाद। इनको क्या कहते हैं? हरूफ का जोड़ा। एक हरूफ का जोड़ा हमने पहले पढ़ा था अलिफ़ और अलिफ़ मद्दा। आज हम दो जोड़े पढ़ेंगे, एक है सीन का जोड़ा और एक है स्वाद का जोड़ा, ठीक है।
सीन के जोड़े में दो, सीन शीन के जो जोड़ा है उसमें कौन से दो हरूफ आते हैं? सीन और शीन। और स्वाद के जोड़े में कौन कौन है? स्वाद, ज़्वाद। यहाँ तक स्टूडेंट आपकी आज की वर्किंग है, आपने इसको पढ़ना है, इन हरूफ की पहचान करनी है और अपनी नोटबुक पे जो आपकी होमवर्क नोटबुक है उस पर ख़ानदान के लिहाज से आपने हरूफ तहजी को लिखना है, ठीक है। ओके स्टूडेंट, आज हमने सीन का जोड़ा पढ़ना है और सीन के जोड़े में मैंने अभी आपको बताया कौन से दो हरूफ हैं, सीन और शीन। ये मेरे पास दो फ्लैश कार्ड्स हैं। इनको जोड़ा क्यों कहते हैं? क्योंकि दो चीज़ें जो दो हर्फ हैं हरूफ तहजी में, जो जो दो हर्फ हैं जिनकी शक्ल एक जैसी है लेकिन नुक्तों की वजह से या फिर मद्दा, जैसे अलिफ़ और अलिफ़ मद्दा है, अलिफ़ ही दोनों में आता है लेकिन मद्दा की वजह से उसका नाम मुख्तलिफ़ है। इसी तरह हरूफ तहजी में जो हरूफ देखने में एक जैसे हैं लेकिन नुक्तों की वजह से उनके नाम मुख्तलिफ़ हैं, उनको हम कहते हैं हरूफ का जोड़ा। अब सीन के जोड़े में सीन और शीन है, ये सीन से बनने वाली चीज़ें हैं और ये शीन से बनने वाली चीज़ें हैं। आपने इनको याद करना है। सीन सा सजदा, सीन सा सांप, सीन सा सेब। इसी तरह से शीन शाह शहद, शीन शाह शेर, शीन शाह शरबत। अगला हरूफ का जोड़ा है स्वाद। स्वाद तो बिल्कुल खाली है, स्वाद के ऊपर एक नुक्ता, स्वाद सा संदूक, स्वाद सा सोफ़ा, स्वाद सा साबुन, ज़्वाद सा ज़ईफ़, ज़्वाद सा ज़ाया, ज़्वाद सा ज़ईफ़ एंड ज़्वाद सा ज़ाया, ठीक है। आपने इसकी पहचान करनी है कि स्वाद तो बिल्कुल खाली है और स्वाद के ऊपर एक नुक्ता है, ठीक है। ओके स्टूडेंट, अब कॉपी में आप कितनी लाइंस में सीन लिखेंगे? सीन आपने दरमियान वाली लाइन से स्टार्ट करना है और यहाँ पे आके थोड़ी सी इस लाइन के ऊपर तक लेके आना है, यहाँ पे आपने इसको ख़त्म करना है। सीन, शीन और स्वाद को भी आपने दरमियान वाली दो लाइनों से शुरू करके यहाँ पे आके आपने ख़त्म करना है। आपने इसके इस पैटर्न को फॉलो करना है जब आप कॉपी पे सीन शीन की और स्वाद स्वाद के जोड़े की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। ये थी आज की आपकी वर्किंग। ओके, अल्लाह हाफिज़।